कहो मंत्री जी, राज्य में सब अमन्चैन? मंत्री ने जुक कर कहा, संपून राज्य में फुल अमन्चैन है महराज हर नागरीक अधिक्तम टेक्स दे रहा है और न्यूनतम सांस ले रहा है राजा ने संका जाहिर की नागरिक पहले टेक्स दे रहे हैं या पहले सांस ले रहे हैं मंत्री ने आस्वस्त किया लोग पहले टेक्स दे रहे हैं उसके बाद ही सांस ले रहे हैं माराज राजा ने सवाल किया कोई कम टेक्स देकर ज़्यादा सांस तो नहीं ले रहा है मंत्री जी मंत्री हसा आपके राजा होते इतनी पॉल थोड़े ही है माराज फिर भी कभी कोई बिना टेक्स चुकाए आपके राज्ये की जराशी भी ऑक्सिजन खींचने की कोशिश करता है द्वार पर खड़े सिपाई की तरफ इशारा करते वे तो आपका ये ऐसे किसलिए है राजा गदगद होते वे बोला आप जैसा अर्थ सास्तर तो कोटिल्ले के पास भी नहीं था मंत्री जी राज्ये का मीडिया तो सच्चाई के राश्ते पर है ना मंत्री ने बताया एकदम सच्चाई के राश्ते पर है मंगला से सयन तक आप ही की जहांकिया दिखाता चापता है हमाराज आपकी क्रपा से मैंने मीडिया को संख में बदल दिया है जो आप ही की फूँक से बजता है राजा ने सेलफी लेते वे पूछा और आर्थिक विकास मंत्री बोला जिन दो धनकुबेरों ने आपको राज पद तक पहुँचाया है उन में से एक की संपत्ती सवाई और दूसरे की ड्योड़ी हो गई है राजा ने स्वेत दाड़ी पर हाथ फिराते वे आक्रोश व्यक्त किया बड़ा धीमा आर्थिक विकास है मंत्री जी मैंने आई दुगनी करने का वचन दे रखा है और अभी तक दोनों की संपत्ती सिरफ सवाई और ड्योड़ी ही हो पाई है मंत्री ने विवस्ता प्रकट की क्या किया जाए आपके आर्थिक विकास के मार्ग में खेती बाड़ी वालों ने अपने ट्रेक्टर अड़ा दिये हैं महाराज राजा ने पूछा ऐसे व्यवधानों से मेरे सरद्धालू तो निराज नहीं है ना मंत्री ने कहा कता ही नहीं आपके सरद्धालूं पर आपका जादू यतावत है महाराज आपके अलावा किसी देश का राजा अपने सरद्धालूं के दिमाग में ये नहीं बिठा सकता कि एक हजार का नोट बंद करके दो हजार का चलाने से काला धन खत्म हो जाएगा